हे गाइस, सलाम, नमस्ते। आई होप आप सब खुश हैं, मज़े में हैं। आप सबकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक है। Welcome back to my channel. तो बस मैं आपसे फर्स्ट और सेकंड मई को हमने क्या क्या किया वो शेयर कर रही हूँ। सेकंड मई को Arham का 2nd Birthday था। तो बस यहाँ पे मैं बना रही हूँ केक। ये चॉकलेट केक है। बैटर यहाँ पे रेडी हो गया था। बाद में मेरे को याद आया कि मैं इसका रेसिपी भी शेयर कर सकती थी। खैर मैं बाद में कोई और दिन इसका रेसिपी आपके साथ शेयर कर लूँगी। ये बेसिक एग चॉकलेट केक है। इसका बैटर रेडी हो गया था तो बस मैं टिन में यहाँ पे डाल रही थी और ऐसे ही मैंने दो तीन बार बेक कर लिया था। बाद में आप देखेंगे कि मैंने क्या रेडी किया है इससे। और, अ, बाकी का जो बैटर है इससे मैं कपकेक्स बना रही थी। तो कपकेक्स का मेरा ऐसे प्लान था कि वो जहाँ डे केयर में जाता है, वैसे तो अभी स्कूल की छुट्टियाँ चालू है, तो डे केयर में जहाँ पे बच्चे हैं और उनका समर कैंप चालू है तो उनको मैं ये मफ़िन्स भेज दूँ। तो देखिए बहुत ही डिलीशियस और सॉफ्ट से कपकेक्स रेडी हो गए थे। ये पहला सेट था और ये दूसरा स्पॉन्ज केक का सेट मैंने ऑलरेडी डाल दिया था। तो थोड़ा बहुत जैसे रेडी हो रहा था मैं उसको असेंबल कर रही थी। कपकेक्स मेरे को 35 टू 40 कपकेक्स की ज़रूरत थी, तो बस मैं छः छः के कपकेक्स के सेट प्लेस कर रही थी। यहाँ पे जो टेम्परेचर मैंने मेंटेन किया था इट वॉज़, ये मेरा कन्वेक्शन ओवन है, तो I was baking it for 30 minutes at temperature of 200 degree Celsius. मैंने लिया है अभी एक ग्लास बॉल। ये ग्लास बॉल जो है मैंने फ्रीज़र में रखा था थोड़े टाइम के लिए, और लिया है whipping cream which I had whipped it for almost 15 minutes, like 10 to 15 minutes. और बाद में ये जो स्पॉन्ज केक है इसके मैं सेक्शंस बना रही हूँ। मेरे को कोई साइड कट्स वगैरह नहीं करने की ज़रूरत लगी क्योंकि वैसे भी सेलिब्रेशन घर पे था, ज़्यादा फिनिशिंग या फिर, अ, वेस्टेज मेरे को नहीं करना था। तो बस मैं सेक्शंस हो गए, उसके बाद व्हिपिंग क्रीम लगा रही हूँ और उसके एक के ऊपर एक मैं लेयर बनाती जाऊँगी। अभी जो केक है उसको ऑलरेडी मैंने थोड़ा सा शक्कर का पानी डाल के सॉफ्ट कर लिया था और बस जैसे मैंने बताया लेयर्स इसके बना रही हूँ। तो my aim is to create a wheels on the bus cake. तो he loves wheels on the bus go round and round rhyme, so according to that I am just creating a bus. तो ये ऐसे मैं बना रही हूँ ताकि वो खुद भी खा पाए। So I have not added any additional sugar, this whipping cream already had sugar और केक में भी बेसिक सा शुगर था। लिया है मैंने फॉन्डेंट। ये फॉन्डेंट रेडीमेड मैंने येलो कलर में लिया था, तो येलो और ब्लैक मैंने ले लिया था। और मेरे से बहुत बड़ी भूल ये हो गई कि मैंने ट्राइपॉड पे रिकॉर्डिंग ऑन करके छोड़ दिया था, शायद स्टोरेज कम था तो आगे का रिकॉर्डिंग नहीं हुआ।
And I kept it undisturbed ताकि मैं पूरा प्रोसेस रिकॉर्ड कर पाऊँ but it just went off तो ये रहा था फाइनल ये था फाइनल रिजल्ट नेक्स्ट डे Arham जा रहा था स्कूल। स्कूल में मैंने बच्चों के लिए he goes to Little Ellie तो उनको मैंने थोड़े मफिन्स कपकेक्स और ढोकला और चिप्स ऐसे भेजा था। तो ये आ भी गया रिटर्न। उसके बाद हो गई शाम की तैयारी चालू। I had not kept any grand party या फिर कोई और भी। I just wanted to spend time with him पिछले कई दिनों से हमने उसके साथ टाइम मतलब हम टाइम स्पेंड नहीं कर पाए थे जितना करना चाहिए। तो बस we were spending time with him, he was enjoying. ऐसे कोई टाइम लिमिट नहीं, बलून्स के साथ खेल रहा था, बस घर को पूरा मेस बना दिया था, बट दैट्स ओके। तो बस हम लोग उसके साथ एंजॉय कर रहे थे। He was also enjoying our company. उसके नानू भी आए थे। तो ये था सिंपल सा डेकोरेशन जो मैंने <laughs> दस मिनट में कर लिया था। थोड़े बहुत कपकेक्स घर के लिए रखे थे तो उसमें प्रॉप्स लगा दिए, ये केक रख दिया, हैप्पी बर्थडे का एक बैनर रख दिया, लगा दिया पीछे, और ढेर सारे बलून्स नीचे रख दिए। उसका टेबल पे ही उसी को बिठा दिया। एक wheels on the bus की बुक है उसकी, तो वो हाथ में दे दी। पर हम तो बस मस्ती में ही बिज़ी थे। He didn't wanted to sit और साइड का क्रीम उसने खाना ऑलरेडी चालू कर दिया था। उसके बाद डिनर के लिए हम लोग चले गए Hilton, manyata tech park वाला Hilton. तो मान्यता में हम लोग फ़र्स्ट टाइम गए थे, तो बहुत ही अच्छा इनका बफ़े था, बहुत ही डिलीशियस डिशेस थी एंड वैरायटी, मतलब स्वीट्स में वैरायटी, वेज में वैरायटी, नॉन वेज में वैरायटी, सलाद्स में वैरायटी, लाइव काउंटर में बहुत सारे मेन्यू। तो वी जस्ट एंजॉयड इट। और देखिए वहाँ पे भी हमारी मस्ती चालू थी। उसके बाद थोड़े बहुत फ़ोटोज़ खींच लिए, थोड़ा बैठ लिए वहाँ पे और फिर बाहर आके थोड़ा टाइम स्पेंड कर लिया। तो इन इनका एम्बियंस भी बहुत अच्छा है, काफ़ी स्पेशियस है, बाहर का व्यू भी बहुत अच्छा है। तो बस हम यहाँ पे घूम रहे थे अंदर, डिनर हो चुका था। उसके बाद बाहर निकले, बाहर फाउंटेन है, फिर बैठने के लिए थोड़ी जगह है, अच्छी हवा चल रही थी, Arham भी अच्छा खेल रहा था वहाँ पे, तो थोड़ा टाइम वहाँ पे हम लोग बैठ गए। तो बस ये रहा वहाँ का व्यू अंदर का, जहाँ पे हम लोग बैठ सकते हैं, we can have a walk around.
Arham की मस्ती ख़त्म नहीं हो रही थी, इसको देख के हम लोग भी खुश हो रहे थे कि चलो खैर इसी एज में बच्चे भी मस्ती करते हैं। पानी से जितना दूर लेके जा रहे थे उतना पास ये जा रहा था, चिल्ला रहा था, कूद रहा था। तो that's okay right. Guard आने के बाद भी हम लोग उससे नहीं, हम लोग नहीं, <laughs> Arham बिल्कुल उससे उनसे नहीं डरा। तो चलो बस हमने सोचा कि करे जो कर रहा है करने देते हैं, फिर निकलते हैं। I hope आपको Arham का बर्थडे व्लॉग पसंद आया होगा। कुछ तैयारी या फिर डेकोरेशन नहीं किया था, but we were really very happy कि हम उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड कर पाए।
Thank you.